बांगलदेश के खिलाफ फिलोप रहने वाले रोहिश श्यर्मा को लगा बड़ा जटका बांगलदेश के खिलाफ हुए दो टेस्ट मुकाबलों की सीरीज में रोहिश श्यर्मा जलवा दिखाने में नाकाम रहे और इसका बड़ा घाटा उने हुआ दरसल ताजा ICC टेस्ट बल्लिवाजी रैंकिंग में रोहिश श्यर्मा को तीन पायदान का नुकसान हुआ है बांगलदेश के खिलाब दोनों टेस्ट में रन बनानी में असफल रहे रोहिश श्यर्मा अब टेस्ट में टॉक 10 की रैंकिंग से बाहर हो गए है रोहिश 10 की स्थान से 13 की स्थान पर पहुँच गए है बता दें कि बांगलदेश के खिलाब रोहिश श्यर्मा का बल्ला नहीं चला था टेस्ट में रोहिश श्यर्मा ने पहली ढाई का अंक भी नहीं चुपाए जबकि दूसरी टेस्ट में 21 रनी बना सके हाला कि इस से पहले रोहिश श्यर्मा ने अपनी वल्लिवाजी का जल्वा दिखाया था रोहिश श्यर्मा ने दच्छन अफरीका के खिलाब टेस्ट सीरीज में बहतरीन प्रदर्शन किया था और बहे सबसे ज़ादरन बनाने वाले वल्लिवाज रहे इसके लिए उन्हें मैन अप दा मैच भी चुना गया रोहिश श्यर्मा ने इस प्रदर्शन में दम पर ही टॉप 10 की लिश्ट पर जगह बनाई थी लेकिन अब एक बार फिर वाए खराब प्रदर्शन के बाद रैंकिंग में पीछे किसक गए है बागलदेश के खलाव टेस्ट शीरीज में रोहिश श्यर्मा इस फॉर्म की साथ नजर नहीं आए जिसकी उम्मीद की गई थी कही न कहीं पहले डे नाइट टेस्ट में फैंस को उम्मीद थी कि रोहिट बढ़िया करेंगे क्योंकि यह मुकाबला कॉलकत्ता के इडन गार्डन मेंदान पर खेला गया रोहिश श्यर्मा के लिए यह मेंदान बेहत खास है और उन्होंने बंडी प्रारूप की तहट यहाँ कई रिकॉर्ड बनाए है बैर रोहिट टेस्ट की तहट यहाँ कमाल करने में नाकाम रहे क्या आगे की मैच में रोहिश श्यर्मा सबकी उम्मीदों पर खरे उतर पाएंगी या नहीं अपना सुझा आप कॉमेंट करके जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार